हेलो एवरीवन, तो आज हम बना रहे हैं बीसी बेल बात, जो कि कर्नाटक साउथ इंडियन की एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही स्वादिष्ट डिश में से एक है। इसको देखने के बाद आप बोलेंगे कि ये तो मसाला भात जैसे दिख रहा है, लेकिन मैं यही बोलूँगी कि नहीं, इसका स्वाद बिल्कुल अलग है। इसमें एक ख़ास मसाला जाता है जो कि हम घर पे ही बनाने वाले हैं। इसमें कुछ इमली का पानी और गुड़ ऐड करते हैं, जिससे एक बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो चलिए इसका मसाला कैसे बनाते हैं जान लेते हैं। मैंने यहाँ एक पैन में एक कप इस छोटे कप से चना की दाल लिया है और साथ ही इसी कप से ना बिना छिलके वाली उड़द की दाल लिया है। अब दोनों चीज़ों को इस तरह से धीमी आंच में भून लेना है जब तक कि इसमें अच्छी सी स्मेल नहीं आने लगती, इसका कलर हल्का चेंज नहीं हो जाता। धीमी धीमी आंच में भूनेंगे ना तो इसका धीरे धीरे से कलर भी चेंज होगा। जैसे इस तरह से दाल का कलर हल्का चेंज हो जाता है ना तो इसी में हम इस कप से सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे। तिल बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है, इसलिए मैंने लास्ट में ऐड किया है। और दाल के साथ ना इसको भी धीमी आंच में ही भून लेंगे, इसका भी कलर धीरे धीरे से चेंज हो जाएगा। ये देखिए जैसे इस तरह से हो जाता है ना तो इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब इसी पैन में हम ले रहे हैं एक चम्मच तक जीरा और साथ ही ना दो तेज पत्ता को इसमें तोड़ के ऐड कर रही हूँ। एक इंच तक दालचीनी का टुकड़ा इस तरह से तोड़ के ऐड करना है और इसी के साथ ये जो बड़ी वाली इलायची होती है ना इसको भी तोड़ के एक ऐड कर रही हूँ। यहाँ जो स्टार वाला जो गरम मसाला होता है उसको भी थोड़ा सा ऐड करेंगे और इसी में 10 से 12 काली मिर्च ऐड करेंगे। इनको भी धीमी आंच में भून लेना है। इसमें हर मसालों का अपना अपना एक फ्लेवर होता है, जिससे कि ये बीसी बेल बाथ का स्वाद बहुत बढ़िया आता है। जैसे ये हल्का सा भुन जाता है ना तो यहाँ मैंने लाल मिर्च ली है। दो तरह की लाल मिर्च है, एक काश्मीरी लाल मिर्च दो ऐड की है और तीन से चार तीखी मिर्च ऐड की है। इनको भी हल्का सा भून लेंगे। अगर तीखा नहीं पसंद ना तो आप स्किप कर सकते हैं, सिर्फ काश्मीरी लाल मिर्च को ही भूनिएगा। जैसे ही हल्का सा रोस्ट हो जाता है सेम बोल में ट्रांसफ़र करके फाइन सा पाउडर बना लेना है। अब इस पाउडर को ना इस तरह से छन्ना लगा के और अब इसको इस तरह से छान लेते हैं, जिससे कि इसमें थोड़े से भी बड़े रेशे होंगे, जैसे कि तेज़ पत्ता वगैरह ऐड किया है उसका हट जाएगा। यही ना धनिया पाउडर भी ऐड करना था, मतलब खड़ी धनिया आप मसालों के साथ भी भून सकते हैं, बट यहाँ मैंने पाउडर ज़्यादा बनाया था धनिया का, इसलिए मैंने इसको अलग से भूना है। और इस और इसमें तीन चम्मच ऐड करके इसको भी मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद ये बीसी बेल भात का मसाला बनके रेडी हो जाता है घर पे। ये देखिए ढेर सारा मसाला तैयार हो गया है। यही मसाला मार्केट में काफ़ी महंगा मिलता है, तो आप इसको स्टोर करके एक एयर टाइट बॉक्स में रख सकते हैं और पाँच से छः बार आप बीसी बेल भात बना सकते हैं।
अब चलते हैं एक बोल लेते हैं और इसमें मैंने लिया है इस कप से डेढ़ कप तक चावल और इसी के साथ एक कप तक मैं अरहर की दाल ऐड कर रही हूँ। इनको अच्छे से वॉश कर लेना है एक दो बार पानी में। अब एक प्रेशर कुकर लेते हैं और इसमें इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यही ये एक कटोरी कटी हुई मैंने आलू ऐड की है, लगभग तीन आलू थी और इसी में बारीक कटी हुई इस तरह से गाजर ऐड किया है और बीन्स ऐड किया है। कुछ बीन्स के दाने भी इस तरह से छील के ऐड कर दिए हैं। यही ना नमक स्वाद अनुसार ऐड कर रहे हैं और चुटकी भर हल्दी पाउडर। अब इसमें लगभग दो गिलास तक पानी ऐड करना है। पहले एक से डेढ़ गिलास ऐड कर रही हूँ और इसको मिक्स कर लेते हैं पहले। और अभी इसमें पानी की और ज़रूरत है तो एक गिलास तक पानी और ऐड कर रही हूँ। लगभग मैंने ढाई गिलास तक इसमें पानी ऐड किया है। अब इसको कवर करके ना दो सीटी आने तक इसको पकने देते हैं। अब जब तक बाकी की तैयारी कर लेते हैं तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई लिया है और कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म करेंगे। कोई भी Cooking oil आप ले सकते हैं या देसी घी। जैसे ही गर्म हो जाता है यहाँ थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, कुछ मेथी के दाने ऐड करना है और यहीं छोटी वाली ये राई ऐड किया है। अब यहीं बारीक कटी हुई तीन से चार लहसुन ऐड करना है और अब इनको हल्का सा सौटे करते हैं। जैसे ये थोड़ा सा फ्राई होने लगते हैं ना तो यहीं हरी मिर्च ऐड कर देंगे दो और करी पत्ता। अब इनको भी साथ में हल्का सा सौटे करते हैं। और अब ना यही मैंने ये एक इस तरह से कटा हुआ टमाटर लिया है, इसको ऐड कर देंगे और साथ ही ना एक शिमला मिर्च भी ऐड कर रहे हैं। आप अपने यहाँ कोई भी फेवरेट सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गोभी, मटर या और कुछ भी। ये मैं दो चम्मच तक इमली का पानी ले रही हूँ, इसको ऐड कर देंगे। और आपको अगर यहाँ गुड़ पसंद है ना तो आप इसमें हल्का सा गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। मुझे इसमें मीठा फ्लेवर नहीं पसंद आता, इसलिए मैंने स्किप किया है। तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग चीज़ें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक हल्का सा ऐड करेंगे और इनको इमली की पानी के साथ ना इसको थोड़ी देर पकने देते हैं। अब ना एक साइड हमने जो खिचड़ी पकने के लिए रखी थी उसको चेक कर लेते हैं, ये अच्छे से पक गई है और इसमें देखिए पानी बिल्कुल भी नहीं है, तो अभी हम इसमें पानी बाद में ऐड कर देंगे। चलिए हम इसको ना कढ़ाई पे ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये पूरी खिचड़ी कढ़ाई पे ट्रांसफ़र कर लेना है। अब ना एक साइड मैंने पानी गर्म करके रखा हुआ था, तो धीरे धीरे इसको इस तरह से मिक्स करते हुए ना ऐड करते जाना है। आपको इसको जितना पतला या जितना थिक रखना है उसी हिसाब से इसमें पानी ऐड कर देना है। अभी लास्ट में मैंने डेढ़ गिलास इसमें पानी और ऐड किया है। अब इसको हम धीमी आंच में पकने देते हैं और यहीं लगभग तीन से चार चम्मच तक ये मसाला ऐड कर देंगे जो कि हमने अभी बना के रखा था। और अब इसको मिक्स करते हैं। मिक्स करके सिर्फ दो मिनट इसको मीडियम फ्लेम में पकने देना है और पकने के बाद एक लास्ट प्रोसेस और करेंगे, फिर ये सर्व करने के लिए रेडी हो जाता है। ये देखिए इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और फ्लेवर तो बहुत ही अच्छा, और जब बनता है ना तो पूरे घर में इसकी स्मेल आती है। अब क्या करते हैं, एक तड़का पैन लेते हैं और इसमें दो से तीन चम्मच देसी घी गर्म करना है। अब यहीं कुछ काजू और इसी के साथ कुछ मूंगफली के दाने मैंने लिया है, इनको इसमें डाल के ना और हल्का सा फ्राई कर लेना है।
तो इसके साथ आप चाहें तो किशमिश को भी इसी तरह से फ्राई करके ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम इसके ऊपर ऐड कर देते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये गार्निश भी बहुत अच्छा दिखता है और ये हमारा बीसी बेल भात बनके रेडी हो गया है। इसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ ये खीरे का रायता, साथ ही प्याज और पापड़ को भी सेक के रखा है, बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड किया है। चलिए गर्मा गर्म ये बीसी बेल भात को सर्व करते हैं। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर आपने सेम प्रोसेस से एक बार अगर इसको बना लिया ना तो फिर आप सिंपल मसाला भात या तहरी खाना भूल जाएंगे। तो हम मिलते हैं नए वीडियो के साथ और आप भी ज़रूर ट्राई करिए। अगर पसंद आए ना तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइए, लाइक करिएगा और फर्स्ट टाइम चैनल में आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.